यहां पर आपको आइडेंटीटीज्स के बारे में बता देता हूं यहां पर आपको आइडेंटीटीज्स यूज होंगी तो यहां पर आप देखिलीजिए थोड़ेसे इंपोर्टेंट फॉर्मूले हैं इंपोर्टेंट फॉर्मूले बोल सकते हैं इंपोर्टेंट फॉर्मूले यहां तो फिर आप उसे क्या बोल सकते हैं यहां पर देखते हैं किस तरीके से अपने आपको पता है वह है sin square theta plus cos square theta is equal to a 1, okay, this is our first identity, second identity है 1 plus 10 square theta is equal to a sec square theta, okay, यह अपनी second identity है, then third identity आपकी है 1 plus cot square theta is equal to a cos square theta, okay, तो यहाँ पर exercise 3.2 के लिए, first जो topic था वो अपने को क्या पढ़ना था, identities पढ़ना थी, तो identities यह तीन तरीके की होती है, जो कि आपने 10th class में पढ़के रखी है, तो इसी को अपने एक बार थोड़ा सा revise कर लिया है, okay, अब यहाँ पर अपन second topic के उपर बढ़ते हैं, तो second topic आप देखेगा क्या है, जैसे माल लीजिए मैं trigonometric, trigonometric, trigonometric ratio के बारे में बताऊंगा, trigonometric ratio of angle, माल लीजिए of angle minus theta वाले ब भी लिका हुआ है, sine minus theta, तो sine minus theta क्या होता है, minus sine theta, फिर आप देखोगे, second को पढ़ना पड़ेगा, cos minus theta, cos minus theta होता है, positive cos theta, देञ, आप फ़र पढ़ोगे, 10-θ, 10-θ होता है, —10θ, then फिर आपको 4 देखना होगा है, Howieg přि पको 5 देखना होगा, 超 काजएक माईनस थ, 超 तो कोजएक माईनस थ, Oh, पोरिफ्वेक्नी सुष्वेक्ट होता है, —2 देखोगे 5, daw सेक माईनस थ, देखोगे 6, बाकि सब जो होते हैं वह नेगटिव फॉर्म में होते हैं तो 3.2 एक्साइज का यह अपना सेकंड पार्ट है जो कि अपने को एक्साइज 3.2 में यूजगा बढ़ते हैं अपने next part की ओर, next part में आपको यहां पर पढ़ना होगा graph के बारे में, तो यहां पर graph के बारे में concept, 10th class का concept है यह, तो यहां पर इसे एक बार revise करेंगे, किस तरीके से यह graph वहाँ पर होता था, तो यहां पर exercise 3.2 के लिए बहुत important topic है यह graph का concept, तो आप यहां पर ध्यान से समझेगा, ओके, तो यहां पर अपन graph के बारे में समझेंगे, तो आप दिखेगा graph के अंदर जो एक बात किरी जाए, तो graph में आप दिखेगा, x-axis और y-axis दोनों 4 quadrant में divide होते हैं, ओके, this is our, मान लीजिए, first quadrant and this is our second quadrant, और यह जो है, वो कौन सा है, third quadrant and this is our fourth quadrant, तो इस तरीके सब आपने fourth, चार quadrant होते हैं, तो चार quadrant में आपको यह पता होना चीए, कौन सा trigonometric function कहां पर positive या negative होता है, तो देखेए, आपको इसके लिए क्या करना होगा, एक sentence याद करना होगा, वह sentence होता है, all student, all student take coffee, तो इसे आपको, ग्राफ को समझने के लिए, एक sentence क्या होगा, याद करना होगा, all student take coffee, all मतलब यहां पर क्या होगा, सभी trigonometric function, अब trigonometric total function, trigonometric total किते होते हैं, only six होते हैं, sin theta, cos theta, 10 theta, then sin का उल्टा cause, cos का उल्टा sake, and 10 का उल्टा cause, तो all मतलब क्या सभी, मतलब first quadrant में सभी क्या रहेंगे, all क्या रहेंगे, positive रहेंगे, then all student, student मतलब यह कहां से start हो रहा है, s से, तो s मतलब कौन सा trigonometric function होता है, sin theta, तो sin theta और sin theta का opposite क्या होता है, cos theta, तो sin theta और cos theta भी यहां पर क्या रहेंगे, positive रहेंगे, then फिर आपको बात करनी है all student take, take मतलब यह काई से start हो रहा है T से तो T मतलब कौन सा function होता है 10 theta, then 10 का उल्टा क्या होता है 4 theta तो 10 theta और 4 theta क्या होते हैं 3rd quadrant में क्या होते हैं positive होते हैं तो all student take coffee, coffee मतलब यह काई से start हो रहा है C से C means आप दिखेंगे कौन सा trigonometric function होता है cos theta, cos theta का उल्टा होता है sec theta तो it means यहाँ पर 4th quadrant में cos theta और sec theta क्या होते हैं positive होते हैं तो इस तरीके से थोड़ा सा आपको graph के बारें पता होना चाहिए कौन सा trigonometric function कहाँ पर positive और negative होता है 2nd quadrant में sine और cosine को छोड़के सब negative होते हैं 3rd quadrant में 10 और quad को छोड़के सब negative होते हैं 4th quadrant में cos और sec को छोड़के सभी negative होते हैं देखें आपको यह तो पता है this is our zero, then this is our 90, and this is our 180 180 को open बोलते हैं, pi से बोलते हैं then 90 को आप क्या बोल सकते हैं pi by 2 then this is our 270 तो इस तरीके से वापिस से मान लेजिए जीरो से पाय है और पाय से जब इधर जाते है तो पूरा जो एंगल बन जाता है वापिस से कितने का बन जाता है टू पाय का बन जाता है ओके दिस इस अवर पाय एक और पाय जाते तो यहां पर वापिस से क्या हो जाता है टू पाय ह हो जाता है तो यहां पर इस तरीके सा आपने देखा अब यहां के थोड़े से concept देखते हैं कि किस तरीके से यहां पर formula होते हैं देखें आपने 10th class में कुछ formula यहां पर पढ़के आया थे वह formula के बारे में एक और revise करेंगे जैसे आप पढ़के आयते साइन 90 माइनस थिटा तो साइन 90 मतलब अब यहां पर आपको पढ़ना होगा मालीजे 5 by 2 माइनस थिटा मैंने का बोला साइन 5 by 2 माइनस थिटा तो साइन 90 माइनस थिटा किता होता है कॉस थिटा देखें 90 270 पी क्या होता है एंगल चेंज होता है, तो यहाँ पर लिखा है 90-θ, मतलब sin काई में convert होगा, cos θ, then फिर आपको बुला गया है, मानलीजिए, cos 90-θ, cos 90-θ किता होता है, आपको पता है, क्या होता है, sin θ, okay, तो इस तरीके सा आपको थोड़ा सा पता होना चाहिए, फिर आप दिखेंगे, फिर आप के मानलीजिए, 10 90-θ, 10 काई में convert होता है, cos θ, then 4th अपन पढ़ लेते हैं, sin का उल्टा, cos 90-θ, cos 90-θ, cos 90-θ मतलब यह क्या होता है, आपका, sec θ, तो cos काई में convert होता है, sec θ, okay, फिर उसके बाद में आपन बात करते हैं, 5th identity की, sec 90-θ, तो sec 90-θ, क्या होता है, cos θ, okay, तो इस तरीके से 5th identity हो गई, then फिर आपन बात करते हैं, 6th की, cos 90-θ, cos 90-θ, cos 90-θ जो होता है, वो cos काई में convert होता है, 10 θ में convert होता है, तो इस तरीके से आपको पता होना चीए, 90-90 में क्या होता है, एंगल चेंज होता है, और 270 में एंगल चेंज होता है, और πाई और 2पाई में एंगल चेंज नहीं होता है, तो मान लिजे, अपने 90-θ की बात कर ली, और 90-θ, यह सब positive क्यों है, क्योंकि 90-, 90- मतलब यह कौन सा quadrant है, फ़स्ट quadrant, इसलिए यह सब क्या होते हैं, positive, इसी कारण यह सब क्या होते हैं, यहाँ पर positive होते हैं, अब यहाँ पर मान लिजे, आपको इसी भी terms हा सकती हैं, यहाँ पर मान लिजे, मैं और अब second term की बात कर सेकंड क्वाड ready for X के लिए सेकंड क्वाडरेंट में औलवेस सिफ साइन और कोसेक प्लस में रिता है तो यहां पर आप देखें, sin 90 plus theta, तो sin तो plus में रिता है, इसलिए इसका answer क्या आएगा, cos theta, क्या आजाएगा मालनी जी है, 5 by 2 plus theta में मतलब किता आजाएगा, cos theta आपका इस तरीके से यहां पर आएगा, बस आपको पेचानना है कि यह कौन से quadrant में लाएगा कर रहा है, अम मालनी जी, यहां पर आगया, cos pi by 2 plus theta, तो pi by 2 theta plus theta मतलब second quadrant, और second quadrant में cos minus में रिता है, minus में रिता है, इसलिए क्या आजाएगा, minus sin theta, angle change होगा, क्यों होगा, क्योंकि 90 में बात कर रहे हैं, 90 or 270 में क्या होता है, angle change होता है, अम बढ़ते हैं, अपन थर्ड की हो, तो थर्ड मालनी जी, यह लिखा है, 10 90 plus theta, तो 10 90 plus theta मतलब second quadrant 10 negative रहता है, तो यह क्यों हो जायागा, minus 4 theta, तो इस तरीके से minus 4 theta आ जायागा, फिर अपन आगे बात करते हैं, आगे मालनी लिजी, अब यह आगया, सेक 90 plus theta, सेक काई में convert हो जायागा, कॉसेक में convert हो जायागा, बस यह देखना है कि positive रहेगा या negative, तो आपने देखा, pi by 2 plus theta मतलब second quadrant, second quadrant में सिर्फ sin और कॉसेक प्लस में रहता है, सेक काई में रहता है negative में, तो इसलिए यह क्या जायागा, minus cosec theta, फिर आप देखेंगे, यहाँ पर देखिए, यहाँ पर cosec 90 plus theta, तो आप देखें, cosec 90 plus theta, 90 plus theta मतलब second quadrant, second quadrant में cosec क्या रहता है, plus रहता है, इसलिए यहाँ पर positive क्या आएगा, sec theta, फिर अपन बात करते है, इसलिए यहाँ पर क्या जायागा, minus 10 theta, तो इस तरीके से आपने देखा, मैंने 90 minus theta, और 90 plus theta के लिए आपको बता दिया है, बस आपको यहाँ पर concept पता होना चीए, कि किस quadrant में कौन सा function क्या होता है, positive या negative होता है, फिर आपको खुदी, यदि कोई सा भी question आएगा, तो आपको यदि concept clear होगा, तो आप कर लोगे, अब मान दिजिए, मैं एक concept और बता दिता हूँ, pi minus theta के लिए, देखे, मैंने पहले बता दिया है, 90 or 270 पर angle change होता है, pi or 2 pi पर angle change नहीं होता है, मान दिजिए, sin pi minus theta, sin pi minus theta, pi minus, pi minus मतलब मैंने देखा, pi minus मतलब second quadrant, तो second quadrant के यदि बात कर रहा है, तो second quadrant में sin क्या रहता है, sin क्या रहता है, positive हो रहता है, तो pi minus theta, pi minus theta मतलब second quadrant में है, तो मतलब ये क्या जाएगा, sin theta, pi में angle change नहीं होता है, साइन साइन में convert होता है ओके फिर मानलीजे मैं बात करना हूँ cos pi minus theta वापी से pi minus theta तो pi minus theta मतलब second quadrant तो second quadrant में cos क्या रहता है negative रहता है तो इसलिए यहाँ पर क्या जाएगा minus cos theta ओके minus cos theta फिर मैं third की बात करूंगा यहाँ पर लिखना है यहाँ पर मानलीजे 10 10 pi minus theta मतलब second quadrant 10 क्या रहता है negative इसलिए minus 10 theta फिर मैं fourth की बात कर लेता हूँ यहाँ पर मानलीजे cos 90 minus theta cos pi minus theta तो cos pi minus theta मतलब all student cos positive रहता है second quadrant में इसलिए क्या जाएगा plus cos theta फिर मानलीजे फिफता चुपा यहाँ पर यह लिखा होगा है co pi minus theta many CAS pi minus theta मतलब second quadrant में positive क्या रहता है क्योंकि sine Olha को से की रहता है तो यहाँ पर इसलिए क्या जाएगा minus theta cula pi minus theta car pi minus theta मतलब second quadrant क्या बात नेगडिभ रहता है इसलिए क्या जाएगा minus theta और pi में angle change नहीं होते है same as it is लिखा घाते हैं तो इस तरीके से आपको यहाँ यह formula identities लिखें नहीं हो तो आप copy में लिख लिजिएगा okay so here our basic part of exercise 3.2 is completed if you doubt then comment in the comment box okay thank you